कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता पी चितमरम ने केंद्रे स्वास्ते मंत्री डॉक्टर हर्श वर्दन पर निशाना साथते हुए सवाल किया कि अगर एक मई को लोग वैक्सीन के अभाव में वैक्सिनेशन केंद्रों से वापस लोटे तो क्या वै अपने मंत्री पत से इस्तीफा देंगे इस बारे में पी चितमरम ने ट्वीट किया स्वास्ते मंत्री डॉक्टर हर्श वर्दन के लिए एक मई को एक इम्तिहान होगा उनका और उनकी सरकार का दावा की राज्यों के पास टीको का परियाप्त भंडार है उनका ये दावा हवा में उर जाएगा पूर्व ग्रह मंत्री ने दावा किया कोई भी राज्य 18-44 वर्ष की आभादी के लिए टीका करन शुरू करने के लिए तयार नहीं लग रहा यहां तक की कोविन एब भी सयोग नहीं कर रहा है उन्होंने सवाल किया कि यदि टीके के अभाव के आधार पर लोगों को एक मई के बाद टीका करन केंद्रों से वापस कर दिया जाता है तो क्या स्वास्त मंत्री इस्तीफा देंगे हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही ऐसी ताजा तमाम अपडेट्स और खबरों के लिए जुड़े रहे पंजाब के स्वी के साथ और खबरों के साथ